हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो बच्चे राजस्थान पीटीईटी 2023 ऑनलाइन फॉर्म का इंतज़ार कर रहे हैं। तो इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि राजस्थान पीटीईटी 2023 के ऑनलाइन फॉर्म किस तारीख से भरे जाएंगे, कितने नंबर का क्या आएगा, सिलेबस क्या रहेगा, किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, बिल्कुल फ्री में पीटीटी की तैयारी कैसे कर सकते हैं, कम समय में तैयारी अच्छी कैसे करें, इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग कुछ जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनके बारे में जान लीजिए कि पीटीटी 2023 के ऑनलाइन फॉर्म जो हैं वो कब से फिल किए जाएंगे। देखिए, पीटीटी के ऑनलाइन फॉर्म जो हैं वो इसी महीने से फिल किए जा सकते हैं, मार्च में ही। लेकिन किस तारीख से फिल किए जाएंगे, उम्मीद ये जताई जा रही है कि 20 मार्च से 25 मार्च के बीच में आप लोग पीटीईटी 2023 के ऑनलाइन फॉर्म फिल कर पाएंगे। इसका नोटिफिकेशन इसी महीने में आपको देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे कि बिल्कुल फ्री में पीटीटी की तैयारी कैसे कर सकते हैं, इस पर भी बात करेंगे। देखिए, पीटीईटी 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसे ही आप लोगों का रिलीज़ कर दिया जाएगा वैसे ही आप लोगों की क्लासें स्टार्ट हो जाएंगी। चाहे आप लोगों की राजस्थान जीके की क्लासें हों या रीजनिंग की क्लासें हों या जनरल अवेयरनेस की क्लासें हों, जो भी आपकी क्लासें हैं इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को पीटीटी की बिल्कुल निःशुल्क तैयारी करवाई जाएगी। मैं आप लोगों को लगभग तीन साल से पीटीईटी की तैयारी करवा रहा हूं और इस साल भी मैं आप लोगों को पीटीईटी की बिल्कुल निःशुल्क तैयारी करवाऊंगा। कम समय में तैयारी अच्छी कैसे करें इसके बारे में भी जान लीजिए आप लोग। आप लोगों ने देखा होगा कि जिन बच्चों ने पिछले साल फॉर्म फिल किया था पीटीईटी का और उनके नंबर भी ठीक ठाक आए थे, लेकिन फिर भी उनको कॉलेज नहीं मिला और लास्ट में उनको निराश होना पड़ा। वजह क्या है? वजह यह है कि जब पीटीईटी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और एडमिट कार्ड आने के बाद बच्चे तैयारी करते हैं, क्योंकि बच्चे एडमिट कार्ड आने से पहले तैयारी नहीं करते हैं। तैयारी करने के लिए आपको तीन महीने से पहले आपको जब आप तैयारी करेंगे तब आपकी जो पकड़ है हर सब्जेक्ट पे वो अच्छी होगी। ऐसा नहीं कि एडमिट कार्ड जब जारी किए जाए तब आप पढ़ रहे हैं, ऐसे थोड़ी आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो प्राइवेट के भी लाले पड़ जाएंगे, सरकारी की तो बात ही छोड़ो, प्राइवेट के भी लाले पड़ जाएंगे आप लोगों को। तो अभी से आप लोग पीटीटी की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। जो भी क्लासें आप लोगों की चली थी प्रीवियस ईयर में वो भी आप लोग वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। हमारे चैनल के माध्यम से प्लेलिस्ट बनाई गई है। 2022 में मैंने आप लोगों को पीटीटी 2022 में पीटीईटी की मैंने आप लोगों को पूरी की पूरी क्लासें दी थी, चाहे रीजनिंग हो, चाहे राजस्थान जीके हो या जनरल अवेयरनेस हो, सारी क्लासें पड़ी हुई हैं। अगर आप लोग चाहें तो पिछले साल मैंने वीडियोस अपलोड किए थे, आप लोगों की क्लासें मैंने शुरू की थी। अगर आप लोग चाहें तो वो आप लोग क्लासें ले सकते हैं। प्लेलिस्ट बना दी गई है, चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट चेक कीजिए, जहां पर आपको सारी क्लासें आपको मिल जाएंगी। तो अभी आप फिलहाल इससे तैयारी कर सकते हैं।
ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद ही आप लोगों की जो न्यू सेशन की क्लासें हैं वो स्टार्ट कर दी जाएंगी। अब आप लोग ये जान लीजिए कि कितने नंबर का क्या आएगा। देखिए, इसमें 200 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 600 नंबर के। अब 200 क्वेश्चन में टारगेट मान के आपको चलना है कि हर हाल में हमें 160 क्वेश्चन तो आपको हर हाल में करने होंगे अगर आपको सरकारी सीट चाहिए तो। तो 160 क्वेश्चन आपको हर हाल में करने होंगे और टारगेट मानना पड़ेगा आपको 450 नंबर आपको हर हाल में लाने होंगे। टारगेट है आपका 160 क्वेश्चन का और नंबर आपका टारगेट रहना चाहिए 450 नंबर का। अब आप लोग एक बार एग्जाम पैटर्न देख लीजिए। मानसिक क्षमता से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 150 नंबर के। Teaching aptitude and aptitude test से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 150 नंबर के। सामान्य जागरूकता से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 150 नंबर के। भाषा अंग्रेजी हिंदी 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 150 नंबर के। टोटल 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 600 नंबर के। टारगेट मैंने आप लोगों को बता दिया है कितना टारगेट मान के चलना है आप लोगों को। पीटीटी 2023 परीक्षा पाठ्यक्रम। पीटीटी 2023 परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए उम्मीदवार को पाठ्यक्रम की पूरी तरह से समीक्षा करनी चाहिए। कड़ी मेहनत के बिना कोई सफलता नहीं है और परीक्षा के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए छात्र ये जानकर बेहतर तैयारी कर सकते हैं कि किन विषयों को गहराई से तलाशना है और जिन्हें केवल सही तौर पर समझने की आवश्यकता है। तो इसमें देखिए जनरल अवेयरनेस में क्या क्या पूछा जाएगा। तो देखिए जनरल अवेयरनेस में हो गया आपका भारतीय इतिहास, भारत के प्राकृतिक संसाधन, संस्कृति, महान भारतीय व्यक्तित्व वाले व्यक्ति, राजस्थान के बारे में सामान्य ज्ञान, पर्यावरण के प्रति जागरूकता, समसामयिकी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मेंटल एबिलिटी की अगर हम बात करें तो उसमें देखिए गाइस, विचार, कल्पना, निर्णय और निर्णय लेना, रचनात्मक सोच, सामान्यकरण, निष्कर्ष निकालना आदि से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Teaching aptitude and aptitude test से देखिए गाइस, नेतृत्व, व्यावसायिक प्रतिबद्धता, अंतर्वैयक्तिक संबंध, संचार, सामाजिक परिवर्तनता, जागरूकता आदि से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंग्लिश और हिंदी की अगर हम बात करें तो इसमें देखिए शब्दावली, कार्यात्मक व्याकरण, वाक्य संरचना, समझ आदि से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न मैंने आप लोगों को बता दिया है और टारगेट कितना मान के चलना है आप लोगों को, 160 क्वेश्चन आपको हर हाल में करने होंगे अगर आप सरकारी सीट चाहते हैं तो। नंबर आपको 450 प्लस मान के चलना है टारगेट के रूप में। तो अगर आप अभी से तैयारी करेंगे तभी ये संभव है। एडमिट कार्ड आने के बाद अगर आप तैयारी करेंगे तो ये संभव नहीं है कि आपको सरकारी सीट मिले, प्राइवेट के भी लाले पड़ जाएंगे। मैं बार बार ये बात बोल रहा हूँ, ठीक है। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसी महीने जारी होने की पूरी की पूरी उम्मीद है।
तो पल पल की अपडेट के लिए बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको पीटीईटी के बारे में संपूर्ण जानकारी दी जाती है। जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा वैसे ही आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी और फॉर्म कैसे फिल करना है उसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।